नमस्कार साथियों, मैं अनुकूल द्विवेदी ASHA ICS के YouTube channel Asha ICS virtual academy पे एक बार फिर से आप सभी का जोरदार स्वागत करता हूं। साथियों, ये हमारा स्पेशल सीरीज चल रहा है फॉर NET SET JRF के लिए फर्स्ट पेपर का जो एक महत्वपूर्ण टॉपिक है शिक्षण अभियोग्यता। जी हां साथियों, टीचिंग एप्टीट्यूड, उसी में से एक और टॉपिक हमारा बनता है effect of instincts on learners, यानी छात्रों पर मूल प्रवृत्तियों का प्रभाव। छात्र वो जो शिक्षा ग्रहण करने स्कूल जाते हैं, छात्र वो जो अपने ज्ञान में वृद्धि करने स्कूल जाते हैं, छात्र वो हैं जो अपने व्यवहार और व्यक्तित्व में सकारात्मक परिवर्तन के लिए स्कूल जाते हैं। तो ऐसी अवस्थाओं में उन छात्रों में व्याप्त जो पाई जाने वाली मूल प्रवृत्तियां हैं, उनका विद्यार्थियों के सीखने पे और शिक्षा को ग्रहण करने पर क्या प्रभाव पड़ता है, हम इस विषय में बात करने जा रहे हैं। जी हां साथियों, शुरू करते हैं जानना। सबसे पहले मैं आपको बताऊं मूल प्रवृत्तियां क्या होती हैं। तो बहुत आसान तरीके से हम पढ़ेंगे, कुछ भी कठिन नहीं है इसमें। तो देखिए, मूल प्रवृत्तियों को मैंने लिख दिया। प्रवृत्तियां वो होती हैं, पहले हम ये चीज क्लियर कर लें, जो भावनाओं की क्रियात्मक अभिव्यक्ति होती हैं। यानी पहले एक भाव जगता है अंदर, उस भाव से संबंधित विचार पैदा होते हैं और विचार कार्य में परिणित होते हैं, और कार्य में परिणित इन विचारों को हम कहते हैं मूल प्रवृत्तियां, Instincts. और उन विचारों को जिनसे मूल प्रवृत्तियों का उदय होता है, जिससे मूल प्रवृत्तियां Instincts आपकी बनती हैं, उन्हें हम कहते हैं Samveg यानी Imotions. क्या कहते हैं उन्हें? Imotions. जैसे कि एक एक आपकी Instincts है, एक मूल प्रवृत्ति है भोजनान्वेषण, यानी भोजन खोजना। क्या है कि मानव जब अपने प्री, अपने प्रीवियस फॉर्म में था, यानी जब हम आदि मानव अर्लियर ह्यूमन था, ठीक है, होमियो होमोसेपियन से पहली वाली जो हमारी कंडीशन थी, जब हम एग्रीकल्चर नहीं जानते थे तो हम क्या करते थे? हम खाद्य पदार्थों का संग्रहण करते थे, हम खाद्य पदार्थों का संग्रहण करते थे।
ठीक है, दूसरी चीज तो ये क्या हो गई आपकी। अच्छा, आज भी यही स्थिति है, आज भी आपके यहां देखिए तो खाद्य पदार्थों का संग्रहण हर किसी के घर पे है। ठीक है, खाद्य पदार्थ हर कोई खोजता है, खाने की चीजें हर कोई खोजता है, ठीक है, और उनको जमा करके रखता है भविष्य के लिए। तो ये इंसान की मूल प्रवृत्ति है और इसके पीछे जो काम करने वाला इमोशन है, जो Samveg है, शक्तिशाली Samveg है, वो है भूख। ये देखिए यहां लिखा हुआ है। ठीक उसी प्रकार ये हो गया आपका भोजनान्वेषण के पीछे काम करने वाला जो आपका मूल Samveg है वो है भूख। कोई भी चीज संग्रह करना, इकट्ठा करना, गैदरिंग करना किसी भी चीज की, ठीक है, उसके पीछे जो आपका एक भावना है वो है अधिकार की भावना। ठीक, ये चीज मेरी हो, मेरी हो, इसके लिए मैं क्या करूंगा, उस पर मेरा स्वामित्व हो, उस पर मेरा मालिकाना हक हो, इसके लिए मैं क्या करूंगा, उस चीज पर अपना अधिकार करूंगा, उसको अपने पास रखूंगा, उसका संग्रहण करूंगा ताकि वो चीज मेरी मानी जाए। और इसके पीछे जो काम करती है, जो Samveg होता है, वो है अधिकार की भावना। और इसके अलावा मानव की एक मूल प्रवृत्ति है रचनात्मकता, क्रिएटिविटी। इसके बिना तो इंसान है ही नहीं, फिर तो एक प्राणी हो जाएगा। ठीक है, तो इसके पीछे रचना का एक आनंद जो होता है, एक जॉय होता है, एक जॉय ऑफ क्रिएटिविटी होती है। किसी भी चीज के निर्माण करने के बाद एक आनंद की प्राप्ति होती है। ठीक है, तो वो चीजें इंसान की मूल प्रवृत्ति के अंतर्गत आती हैं। फिर होता है आपकी जिज्ञासा, जानने की इच्छा। बोलते हैं ना, इंसान एक जिज्ञा-, जिज्ञासु प्राणी है, इंसान को हर चीज जानना है, अपने आजू बाजू क्या घटित हो रहा है, कैसे घटित हो रहा है, ये सारी चीजें इंसान जानना चाहता है। ठीक, तो इसके पीछे उसके ज्ञान की भावना काम करती है। फिर एक आपकी मूल प्रवृत्ति इंस्टिंक्ट है पलायनवादिता। पलायनवादिता यानी जिम्मेदारी से भाग जाना या किसी परिस्थिति से डरकर वहां से भाग जाना। ठीक है, दो तीन कई प्रकार का पलायन होता है, लेकिन पलायन चाहे वो समूह से हो, पलायन चाहे वो चकाचौंध से हो, पलायन चाहे वो शत्रु के सामने से भागने की बात की जाए, पलायन चाहे जिम्मेदारियों से भागने की बात की जाए, हर जगह जो आपका Samveg होता है, जो मानवीय भावनाएं होती हैं, वो उसके पीछे एक भय होता है। ठीक है, फिर इसके बाद आता है हास, यानी हंसना। ठीक है, हंसना, तो व्यक्ति हंसता क्यों है? ठीक, हंसने, हंसना एक शारीरिक क्रिया है, ठीक है, लेकिन उसके पीछे जो आंतरिक Samveg है वो है मनोरंजन। भाई मन का रंजन होता है, मन को मजा आता है तब तो आप हंसते हो।
अब मजा ही नहीं आएगा तो काहे की हंसी होगी, ठीक है। फिर इसके बाद अगली है युयुत्सा। अब बोलने में भाई साहब गजब लग रहा है, युयुत्सा। युयुत्सा यानी होता है युद्ध की भावना। कुछ लोग होते हैं झगड़ालू प्रवृत्ति के, कहीं भी लड़ जाएंगे, कहीं भी कट जाएंगे, कहीं भी मर जाएंगे, किसी से भी लड़ जाएंगे, उसको कहते हैं युयुत्सा। बात बात पे लड़ने को करेंगे, शांति की बातें ही नहीं आती। बहुत सारे लोगों का था, सबकी ये मानवीय, मानवीय जो आपकी क्रियाएं हैं, जो आपके आ, मूल प्रवृत्तियां हैं, सारी प्रवृत्तियां सब में नहीं पाई जाती। जैसे कोई बड़ा युयुत्सु टाइप का आदमी होता है, बड़ा लड़ने भले भले कुटा जाए, चार हाथ पाके शांत हो जाएगा, ठीक है। लेकिन युयुत्सा देखो तो चरम पे रहेगा। इसके पीछे जो मानवीय Samveg कार्य करता है, वैचारिक Samveg कार्य करता है, वो है क्रोध। भाई साहब को बड़ी जल्दी गुस्सा आ जाता है, ये जब तक कुटाते नहीं है तब तक शांत नहीं होते, ठीक है। फिर इसके बाद है अगली आत्मरक्षा। मतलब हर इंसान डरता है, अपने रक्षा की व्यवस्था। आपने घर क्यों बनाया? ठीक है, आपने घर बनाया आत्मरक्षा के लिए। आप चौकन्ने क्यों रहते हो? आत्मरक्षा के लिए, ठीक है। इसके पीछे जो मेन मानवीय Samveg है वो कौन सा काम कर रहा है भाई साहब? वो काम कर रहा है जीवन जीने की भावना। आपको जीने का मन है, इसलिए आप अपनी सुरक्षा कर रहे हो, आत्मरक्षा कर रहे हो। ऐसी ही एक शरणागति, ठीक है। इंसान को थोड़ा सा भी कहीं प्रॉब्लम होता है ना तो किसी के सहारे भागता है, शरण में जाता है, अपील करता है, ठीक है। तो शरणागति, शरणागति के पीछे है कष्ट। शरणागति के पीछे काम करने वाली मानवीय भावना क्या है? कष्ट। कष्ट होगा तो आप उस कष्ट से दूर जाओगे, किसी से सहयोग मानोगे, मांगोगे, किसी के शरण में जाओगे। इंसान का यही स्वभाव है भाई, ठीक है। तो इनकी बात, ये चीजें तो पहले से मानवीय जीवन में विद्यमान थीं, सारी की सारी चीजें, लेकिन सबसे पहली बार एक विद्वान आए William McDougall, William Mac McDougall, William McDougall, इन्होंने एक किताब लिखी। किताब का नाम था इंट्रोडक्शन टू सोशल साइकोलॉजी। क्या था? Introduction to introduction to social psychology, जो कि छपी 1908 में। तो इन्होंने भाई साहब ने, विलियम मैकडूगल ने अपनी किताब introduction to to social psychology में 1908 में सबसे पहली बार मूल प्रवृत्तियों का जिक्र किया। मानव जीवन में मूल प्रवृत्तियों से उनके व्यवहार को समझने की जो एक कला है, इसके बारे में लिखा किसने? विलियम मैकडूगल ने अपनी किताब इंट्रोडक्शन टू सोशल साइकोलॉजी में। ठीक है, यहां तक बात समझ में आ गई। अब ये क्या लिखते हैं, what is instincts?